Hello all and welcome to Recognition IAS. Advance geography optional course 2020 के बारे में इसकी डिटेल्स और इसके प्रोज एंड कॉन्स इन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि आखिर में इस कोर्स में है क्या। तो देखिए, बेसिक स्टडी आप सबने की होती है। इस बेसिक स्टडी में बेसिकली जो कुछ बेसिक बुक्स होते हैं लाइक एनसीईआरटीज, सविंदर सिंह और भी कुछ जो इंपॉर्टेंट बुक्स होती है, जनरली उसके लोग नोट्स पढ़े होते हैं एस्पिरेंट्स, और साथ ही साथ में उस बुक को भी पढ़े रहते हैं, उसके नोट्स बनाए रहते हैं। लेकिन एग्जामिनेशन में डायरेक्टली उस बुक से कोई क्वेश्चन एज सच नहीं आते हैं, लेकिन जो कंसेप्ट्स होते हैं वो यूज होते हैं। इन सब का यूज हमें करना है आंसर राइटिंग करने में, लेकिन हमें इसके साथ साथ कंटेम्प्ररी अप्रोच को भी जानना काफ़ी ज़रूरी होता है। इसके लिए न्यूज़पेपर्स, मैगजीन्स और कुछ स्टैंडर्ड बुक्स और पढ़नी होती हैं, उसके बारे में हमें जानकारी इकट्ठी होनी चाहिए। इन सारे कोर्सेज को और इस कंटेम्प्ररी अप्रोच को कैसे अपने बेसिक कंसेप्ट के साथ में लिंक करना है, इसी पूरे कोर्स को ही बोला जाता है एडवांस Geography कोर्स। इस कोर्स में बेसिकली आपको इंपॉर्टेंट जो मैगजीन्स हैं like geography for you, down to earth या फिर योजना, कुरुक्षेत्र, इसके साथ साथ कुछ और भी छोटी मोटी अगर कोई इंपॉर्टेंट अगर आर्टिकल्स होते हैं, चाहे वो ईपीडब्ल्यू के हों, चाहे वो लाइव मिंट के हों, या फिर इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स की जो कटिंग्स होती हैं, इनको बेसिक कंसेप्ट के साथ में लिंक करके कैसे आंसर राइटिंग करना है, इस पूरे कोर्स में यही आपको सिखाया जाएगा। Next question, how will it help? This will certainly help you in giving you more and more confidence in answer writing. अगर आपके पास कोई क्वेश्चन आता है और उसमें अगर लिमिटेड नॉलेज होती है तो उसको आंसर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, साथ ही साथ में टाइम भी कंज्यूम काफी ज्यादा होता है। लेकिन अगर आपकी प्रिपरेशन क्वेश्चन के लेवल के ऊपर और ज्यादा ऊपर हो जाए तो कहीं ना कहीं आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस होता है वो बहुत ही ज्यादा होता है। इसके अलावा upsc एग्जाम के जो रिजल्ट्स हैं बेसिकली उसको ऑब्जर्व करके एक चीज पता लगता है कि अगर आपने optional में अच्छे मार्क्स अगर सिक्योर किए हैं तब आप फाइनल रिजल्ट में अपना नाम देख सकते हैं। अगर आपको रैंक इंप्रूवमेंट भी करनी है तो भी आपको optional के ही मार्क्स इंक्रीज करने होंगे। तो अल्टीमेटली ये कोर्स आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है और ये कहीं ना कहीं आपकी जो बेसिक स्टडी या फिर अगर कहीं पर बेसिक अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम भी है तो उसको भी इस कोर्स के थ्रू दूर किया जा सकता है। अल्टीमेट गोल इस कोर्स का यही होगा कि आपके अंदर में इतना कॉन्फिडेंस हो जाए कि आप किसी भी तरीके के अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकें, उसकी भी आंसर राइटिंग आप कर सकें। Next question, what is the schedule for this course?
इसकी शेड्यूल आपको पीडीएफ अपलोड कर दी जाएगी, वहाँ से जा करके आप देख सकते हैं जो भी शेड्यूल रहेगा। कोशिश हमारी पूरी यही रहेगी कि आपके दिसंबर एंड तक आपकी ये पूरी optional, पूरी एडवांस Geography कोर्स कंप्लीट हो जाए। ये पूरा का पूरा एक ऐसा पैटर्न बनाया जाएगा जिससे कि आपकी सारी की सारी प्रैक्टिस विद इन दिसंबर में हो जाए, ताकि आप जब एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपके पास प्रॉपर टाइम हो और साथ ही साथ में रिवीजन भी आपका इफेक्टिव तरीके से हो चुका हो। इस शेड्यूल की खास बात यह भी रहेगी कि आप, आपको ये प्रॉपर टाइम दिया जाएगा कि आप अपने बेसिक स्टडी को पहले रिवीजन कर लें एंड then आप इस optional Geography एडवांस कोर्स को गो थ्रू करें। इससे आपकी जो बेसिक स्टडी है उसका भी रिवीजन हो जाएगा टाइम बाउंड मैनर में, और साथ ही साथ आप एडवांस वर्जन भी अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकेंगे, उसको भी साथ साथ में इंटीग्रेट करके आंसर राइटिंग कर सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आती है कि will there be answer writing session? So yes, there will be answer writing session and it all depends on you. ये सब आप पे डिपेंड करता है। अगर आप इस कोर्स को सीरियसली लेते हैं, आंसर राइटिंग सीरियस तरीके से करते हैं, तीन घंटे बैठ करके प्रॉपरली, इट डजेंट मैटर कितना आसान कितना टफ क्वेश्चन है, बावजूद इसके अगर आप आंसर राइटिंग करते हैं तो बिल्कुल आपकी आंसर राइटिंग काफ़ी अच्छी, काफ़ी सैचुरेटेड और काफ़ी मैच्योर हो जाएगी। इस पूरे के पूरे आंसर राइटिंग सेशन के दौरान में हमारा जो फोकस रहेगा वो फोकस रहेगा कि कैसे आप अपने आंसर को दूसरों के आंसर से बेटर कर सकते हैं। आंसर राइटिंग करने के दौरान में flow chart, tables, data, map, diagrams, इन पर एक्स्ट्रा फोकस किया जाएगा, जिससे कि आप अपने डायग्राम और इन एक्स्ट्रा एडवांटेज चीजों के थ्रू अपने आंसर को ज्यादा अट्रैक्टिव बना सके और अपने मार्क्स ज्यादा से ज्यादा बढ़ा सकें। Next question, discussion of past year question, क्या ये होगा? तो बिल्कुल होगा। पास्ट ईयर क्वेश्चन के बेसिस पे ही एक एनालाइज किया जाता है कि हमें किसी भी टॉपिक में कितना डिटेल में जाना है। अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आप देखेंगे, लाइक जियोमॉर्फोलॉजी के टॉपिक देखिए, ओशनोग्राफी के टॉपिक देखिए या फिर क्लाइमेटोलॉजी के टॉपिक देखिए, ये टॉपिक ऐसे हैं जहाँ पर काफी रिसर्च भी चल रही है और साथ ही साथ में न्यू डेवलपमेंट्स भी लगातार आती जा रही हैं। तो इस वजह से ये ऐसे टॉपिक्स हैं जहाँ पर हमें पास्ट ईयर क्वेश्चन को देखना काफी इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज रिसर्च में हम काफी ज्यादा आगे चले जाएँगे और Geography की बजाय geology, atmospheric science, oceanic science, इस पर रिसर्च करनी शुरू हो जाएगी। तो हमें पास्ट ईयर क्वेश्चन देखना काफी इंपॉर्टेंट होता है और साथ ही साथ में पास्ट ईयर क्वेश्चन के थ्रू हम एक आइडिया भी लेंगे कि आखिर में क्वेश्चन की क्वालिटी क्या है, कितने डेप्थ तक हमें किसी टॉपिक में जाना है, और साथ ही साथ में आंसर राइटिंग अगर इस तरीके के कुछ अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आ भी जाते हैं तो उसको कैसे टैकल करना है। तो इस वजह से पास्ट ईयर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
So will there be practice questions also? So again yes, there will be practice questions, ताकि आप अपने जो टॉपिक्स आपने पढ़े हैं उसको बेटर अंडरस्टैंड कर सकें, उसको और अच्छे तरीके से समझ सकें। तो ये जो क्वेश्चंस होंगे, जो डिस्कशन हमने किया होगा उसी से बेसिकली ये रिलेटेड होंगे और ये एक प्रैक्टिस बेसिस रहेगा कि आपके साथ ही साथ में नोट्स भी बनते जाएंगे और साथ ही साथ में आप उसकी प्रैक्टिस भी कर पा रहे होंगे। अगर ऐसे आप आंसर केवल गो थ्रू करेंगे, देखेंगे, पढ़ कर के केवल चले जाएंगे कि आपको यहाँ पर फ्लो चार्ट इंक्लूड करनी है, यहाँ पर डेटा इंक्लूड करना है, यहाँ पर टेबल इंक्लूड करना है और यहाँ पर डायग्राम इंक्लूड करना है, तो फिर वो एग्जाम में आपके लिए टफ हो जाएगा मैनेज कर पाना कि कहाँ पर हमें क्या करना है। लेकिन अगर आप इस प्रैक्टिस क्वेश्चन के थ्रू ट्रेन हो जाएं कि कैसे आपको कब और कहां पर कौन से अट्रैक्टिव पॉइंट यूज करना है, तो फिर ये आपके लिए काफ़ी स्पॉन्टेनियस हो जाएगा कि आप बिना सोचे बिना समझे आप आराम से वहां पर साइमल्टेनियसली एक साथ ही सब कुछ इंक्लूड करते जा रहे होंगे। तो प्रैक्टिस क्वेश्चन अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट और इस वजह से प्रैक्टिस क्वेश्चन को भी इंक्लूड किया जाएगा। और फिर अगेन आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितना ज़्यादा इसमें मेहनत करते हैं और कितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चंस की, आंसर राइटिंग की। Next question, how to join it. देखिए, ज्वाइन करने के लिए you have to option. एक ऑप्शन है कि आप जीमेल करके अपने डाउट भी पूछ सकते हैं, साथ ही साथ में जीमेल के थ्रू आप एडमिशन भी ले सकते हैं। इसके अलावा you can also join through website. Website भी अब एक्टिव हो गई है, लाइव हो गई है, वहां पर भी जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स के बेसिकली दो पॉइंट हैं। एक, जहां पर आपको मटेरियल यानी कि जो भी पीडीएफ जो कुछ भी यहां पर शो किया जाएगा वो सब कुछ आपको विथ मटेरियल मिलेगा। एंड दूसरा, जहां पर आप अपने नोट्स खुद बना रहे होंगे और यहां पर सिर्फ और सिर्फ केवल आप क्वालिटी टीचिंग ले रहे होंगे, तो यहां पर डिस्कशन ऑफ द टॉपिक केवल होगा, तो वो विदाउट मटेरियल रहेगा। मटेरियल में कुछ एक्स्ट्रा और भी पीडीएफ्स दिए जा सकते हैं, लेकिन जो पीडीएफ्स यहां पर स्लाइड के रूप में रहेंगे वही हमारा मेन मटेरियल है। इसके अलावा जो भी मटेरियल होगा वो भी आपको दिया जाएगा, लेकिन मेन मटेरियल ये पीडीएफ, ये जो स्लाइड्स हैं वही होंगी। Next question, will there be any doubt session? So yes, there will be doubt session. अब यहां पर दो ऑप्शन हैं। एक ऑप्शन, आप अपने डाउट्स डायरेक्टली ईमेल करके पूछ सकते हैं, या फिर बहुत अगर अर्जेंसी अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप कॉन्टैक्ट करके भी पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर एक कंसेंसस होगा तो फिर एक जूम सेशन के थ्रू भी डाउट क्लियरेंस किया जा सकता है किसी एक पर्टिकुलर डे को असाइन करके। सो लाइक सैटरडे और संडे एक सेशन हाफ एन आवर का एक डिस्कशन पॉइंट पे एक डाउट क्लियरेंस सेशन के रूप में लिया जा सकता है। It all depends on your doubt, it all depends on your consensus की आखिर में क्या कंसेंसस होती है। Otherwise you can ask your doubt through email और you can also contact if you have any emergency, if you have any extra doubt.
Next it, what is the pros and cons of this overall advance geography. तो प्रोज के बारे में तो ऑलरेडी मैंने काफ़ी कुछ बता दिया और आपको एक आइडिया भी लग गया होगा कि यहाँ से बेसिकली जो प्रोज है वो यही है कि एडवांस लेवल आपकी एक geography का न्यू लेवल डिफाइन हो जाएगा और साथ ही साथ में आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा अपने इस सब्जेक्ट में। कॉन्स इज, अगर आपने बेसिक स्टडी ठीक से नहीं की है या फिर आपको बेसिक स्टडी में प्रॉब्लम है तो देखिए यहाँ पर आपको इस एडवांस कोर्स में प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर कोर्स थोड़ा स्पीड में चलेंगे और ये पॉसिबिलिटी है कि आप कोप अप ना कर पाएँ। तो अगर आपने बेसिक स्टडी अच्छे से कर ली है या फिर आप मेहनत करने को तैयार हैं तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स के जितने भी डिटेल्स होंगी वो आपको मेल कर दी जाएंगी या फिर आपको गूगल प्लेटफॉर्म जो प्लेटफॉर्म है वहां पर आपको दे दिया जाएगा। तो ये थी आपकी प्रोज एंड कॉन्स के बारे में। अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो फिर आप इन चैनल्स का यूज़ करके अपने डाउट को पूछ सकते हैं। इन सबकी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी गई है, वहां से भी आप अपने डाउट को जा करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कल से।